और अब बात करते हैं बिहार की जहां खगडिया में छट की दिवार को उचा करने के विवाद में जेट और जिठानी ने पहले महिला के साथ मारपीट की और इसके बाद उसकी दस साल की बच्ची के सामने उसे छट से फेक दिया गमीर हालत में महिला का अस्पिताल में इलाज चला इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई मामला नंगर छेतर के विश्वनात गंच का है महिला की बेटी ने बताया की मेरे सामने बड़े पापा और बड़ी ममी मा के साथ मारपीट कर रहे थे मैंने छुडाने की कोशिश की मुझे धका दिया गालियां दे रहे थे और इसके बाद एकदम से मा को उठाया और छट से नीचे फेंग दिया 21 जून को इलाज के दौरान मुहमन इंतियाज की पत्नी 30 वर्षी सबनम खातून की मौत हो गई मृतिका की 10 साल की बेटी लाडली ने बताया की 23 सत्रा जून को बड़े पापा और ममी के बीच में छट की दिवार को लेकर विवाद हुआ था फिर रात के 10 बजे बड़े पापा एक्तियार सहित परिवार के सभी सदस्यों ने ममी के साथ कूरी तरह से मारपीट शुरू कर दी परिवार के सभी सदस्यों ने ममी को बचाने की कोशिश की उस दोरान मैं भी ममी को बचाने की कोशिश कर रही थी मा को बचाने के लिए काफी रोई और चिलाई भी लेकिन सभी लोगों ने मुझे वहाँ से जबरदस्ती हटा दिया मेरी आँखों के सामने ममी के साथ मार पीट के दौरान बड़े पापा ने नव निर्वित भवन के छट से उन्हे नीचे फेक दिया ममी 15 फीट छट से नीचे गिरने पर बुरी तरह से जख्मी हो गई इसके बाद काफी चिलाने के बाद इस्थानी लोगों की मदद से अस्पताल में भरती कराया गया इधर मृतिका के माय के वालों ने भी आरोप लगाया कि पिछले 15 दिन से विस्वनात गंजिस्तित घर पर पक्का करने को लेकर काम चल रहा था और इसलिए दहेश के रूप में रुपया की डिमांट की जा रही थी महिश अपनम के दारा रुपया नहीं देने पर एक सब्ता से मार पीट और गाली के लौच की जाती थी पुलिस ने दो लोगों को हिरासत मिल या है और मामले में फूच तांच कर रही है बेरो रेपोर्ट विराटियो सबी ने मिलके इसे मारा उसमें आप नहां थे जट पर आपके सामने भी अगटना हुआ राजवाटिका विवाघर सरसुविधायोक्त प्राकर्दिक सुन्दर्दा से ओट प्रोथ राजवाटिका विवाघर में इंगेजमेंट, तिलक, शादी, रिशेप्शन, वेडिंग शूट, जन्दिन पार्टी, जन्मासा सहित, आन्यकारिक्रमों के लिए विवाघर उपलप्त अपने मांगलिक कारेक्रमों को यादगार बनाएं, शहर के मर्ध वातानुकूलित राजवाटिका मेरजगार्डिन के साथ, हमारा पता है राजवाटिका मेरजगार्डिन, नेशनल हाइवे, जूला मूर, भुंटहा, रिवा, अधिक चानकारी के लिए संपत करें, 98270-0425 5-1